यहां वीडियो केवल दर्सकों को सिख्षित करने के लिए ना कि कोई गैर काउनी या अवैद क्रिया कलापों को दिखाने या सिखाने के लिए हम अपने चैनल पर कोई भी ऐसी क्रिया कलापों को बहावा नहीं देते हैं जिससे कि सिलेक्टी विशेश, संस्था, संग या का नुक्सान हो अथा दर्सकों से निविदन है कि आप लोग वीडियो की किसी विभाद का गलत करी के से स्तमाल ना करें धनिवार यह प्रोसेस बताने वाला हूं, तीन मेथट से आप इसको यूज करेंगे और तीनों मेथट में कम से कम एक मेथट तो आपका काम करेंगा यह 100% और आपका पैसा वापस मिलने का चांस 99% होगा, मैं 100% इसलिए नहीं बोल रहा हूं, कि हो सकता है एक परसंट में आपको को कम लिएगा, तो ज्यादा वापस नहीं करते हैं, आपको तीनों में से समझाते हैं, क्या क्या करना पड़ता है, पहला इस्टेफ सिस्टम क्या होता है, तो देखिए, आपने फोन पर या पे-टी-म या गूगल पर किसी से भी किसी को पेमेंट कर दिया है, तो जितना जल्दी हो सके उस में एक्जामपल लेता हूं पेटियम का माल लेते हैं कि आपने पेटियम से किसी को wrong person को payment किया तो जितना जल्दी हो सके उस payment का स्क्रीन सोट अपने पास रख लीजिए उसका ट्रांजेक्शन आईडिर अपने पास रख लीजिए और हो सके तो 24 जंटा के अंदर ही सारा प्रोसेस को करना है यह स्टेफ है पहला और यह करने के बाद आपको क्या करना है सिंपली उसी पेमेंट वाले ऑप्शन में जाकर करक है मैं अपना पेमेंट वापस चाहता हूं तो पेटीम हो फोन पे हो गूगल पे हो वहां से रिप्लाई आता है जो प्रोसेस आपको करने बोलेगा आप कर दीएगा कोई देकर नहीं होता है तो दूसरे इस टेफ होता है उस जिस एप्लिकेशन को यूज करके आपने पेमें पेमेंट कर दिया है और पैसा वापस नहीं मिल रहा है आप मनें मिल रहा है यह सब लिख के आप सेंट कर दीजिए तो बहुत हटाग है वहां से सोल्यूशन मिल जाता है अगा वहां से भी नावद होती से अप्शन है पेटीम में ही पेटीम होगल को कहीं भी हो कोई दिकर अपने बैंक जाने के बाद आपको चार्जबेक का कंप्लेन लेटर लिख के लिए आना है बैंक में जो को देना है अगर वहां पर नहीं होता है तो आप उस बैंक का जो नोडल ऑफिसर होता है उसको सब्जेक्ट होता है अपने प्रोब्लम अगर हुआ है तो यह करने के बाद बैंक का भी हो गया अगर दोनों में फिर भी सोलूसर नहीं होता है तो लाश्ट आपको प्रोटन में जाकर कंप्रेंड मारी है और हंडेट पसंद आकर सॉलूसर हो जाएगा अगर कुछो पसंद आए हेल्फू लाट अपकलिब आए यहीं तन्यवाद झाल सॉलूसर